नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल पर आपका स्वागत है। आज मैं आपको एक स्वेटर का खूबसूरत डिज़ाइन बनाने बताऊँगी जो दो कलर में होगा। अब हम यहाँ पर काला और उजला, ये दो कलर का हम लिए हैं, ब्लैक एंड व्हाइट दो कलर लिए हैं। इसको हम, इससे हम डिज़ाइन बनाने आपको बताएँगे। डिज़ाइन बनाने से पहले हम आपसे अनुरोध करेंगे कि अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब न किए हैं तो सब्सक्राइब कर दें और बगल में एक घंटी का बटन है उसे जरूर दबा दें। उसको दबाने से आपको मेरे सारे वीडियोज के नोटिफिकेशन तुरंत प्राप्त होगा। तो दोस्तों चलिए हम बनाना शुरू करते हैं कि ये डिजाइन दो कलर में कैसे बना है। सबसे पहले आपको जितना घर बनाना है स्वेटर में, जितना बड़ा स्वेटर बनाना है उतना घर डाल लें। घर डालने के बाद हम यहाँ बॉर्डर के तौर पे यहाँ हम सिर्फ उल्टा बिने हैं। देखिए दोनों सिलाई दोनों पैर से उल्टा बिने हैं। ये बहुत ही खूबसूरत लगता है देखने में, इसलिए हम यहाँ पर सफेद कलर से उल्टा बीन लिए हैं। ये छह सिलाई बीनने के बाद आपका या चार सिलाई या छह सिलाई जितना बुनना है आपको बॉर्डर बनाना है उतना बड़ा बना लें। उसके बाद हम यहाँ पर तीन सिलाई, चार सिलाई हम यहाँ पर ब्लैक कलर के ऊन से बिने हैं। देखिए एक इधर से, एक इधर से, एक इधर से, एक इधर से, यानी कि चार सिलाई हम उल्टा और सीधा, एक साइड से सीधा एक साइड से उल्टा, यही हम बनाए हैं। देखिए यहाँ हम इस पार में सारा सिलाई उल्टा बिने हैं, इधर से पूरी सिलाई हम सीधी सिलाई बिने हैं। तो इस तरह से हमारा ये बन जाएगा। अब हम आपको डिजाइन बनाने इस पे बताते हैं। डिजाइन हम अब सफेद कलर के ऊन से स्टार्ट करेंगे। सफेद कलर के ऊन से जब हम स्टार्ट करेंगे, हम यहाँ पर सफेद कलर का ये देखिए एक दो तीन चार, चार चार घर का बनेगा। तो हम यहाँ एक दो घर के बाद जो सीधे में आता है यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ पर एक दो घर के बाद यहाँ से जो सीधा आएगा जो सफेद होगा उस पे हमको यहाँ पर ऊन डालना है। देखिए इस सफेद पर, सफेद घर में ये सिलाई को डाल करके ऊन को हम निकाल लेंगे ऐसे।
इस तरह से इसको हम निकाल लेंगे, फंदा बना लेंगे और चार घर को ऐसे फंदा बना करके देखिए इस तरह से चार घर को उठा लेंगे। उसके बाद फिर हम उसी जगह पर जहाँ पर के हम पहले ऊन डाले थे वहीं पर हम सिलाई को डाल करके वहीं से फिर हम ये फंदा निकाल लेंगे। और देखिए इस फंदा को अब इस तरह से पलटा देना है और इस फंदा को भी हम उसी तरह से पलट देंगे। इसको सबको इसमें डाल लेते हैं। इसको भी हम इसी तरह से पलट के इस पे डाल लेंगे। आगे से आगे घर जो है आराम से डला जाएगा। देखिए इस तरह से हम इसको डाल देंगे और इसको थोड़ा सा सफेद कलर को खींच के टाइट कर लेंगे, हल्का सा टाइट कर लेंगे तो इस तरह से हमारा बनेगा। अब हम फिर यहाँ से देखिए एक दो, दो घर के सीधा से हम यहाँ लाएंगे और जो सफेद कलर का है इस पे हम डाल करके फिर से हम उसी क्रम में निकाल के ऐसे फंदा बना लेंगे और फंदा को हम इस तरह से घुमा के डाल लेंगे। उसके बाद चार घर को ऐसे उठा लेंगे। उसके बाद फिर हम जहाँ पे डाले थे वहीं पे डाल के सफेद घर से सफेद ऊन से हमको बना लेना है। फंदा उठा लिए। अब देखिए ये फंदा मेरा घूम गया है, ऑटोमेटिक घूम गया है ये फंदा। इसको भी हमको घुमा लेना है। ये जो है इस तरह से हम डालेंगे तो ये घूम जाएगा। देखिए इस तरह से हमारा घूम जाएगा। इसको थोड़ा सा टाइट कर देना है। ये दो बार घूम गया है, इसको एक ही बार घुमाना है। देखिए इस तरह से एक बार में घुमाना है, इस तरह से टाइट कर लेना है। तो इस तरह से हम पूरे सिलाई में बनाएंगे। फिर एक दो घर के बाद हम सीधा में आएंगे यहाँ से और यहाँ जो सफेद घर दिख रहा है उस पे हम डाल करके इसको निकालेंगे और इसको ऐसे पलट के ले लेंगे। फिर चार घर को उठा लेंगे।
फिर हम वहीं पर डालेंगे। उनको सावधानी से पकड़ना है क्योंकि घर गिरने का डर रहता है, इसलिए सावधानी पूर्वक इसको बनाना है। इसको देखिए इस तरह से पलट देना है अंदर से, ऐसे ऐसे पलट देना है। इसको टाइट कर दे। देखिए ये खूबसूरत जैसा डिजाइन बनना शुरू हो गया है। देखिए दिख रहा है अभी से ही। इस तरह आप पूरी सिलाई में बना लें। देखिए इस तरह से हम पूरी सिलाई में बना लिए हैं। अब उल्टी सिलाई जो घर की हम फंदा बनाए हैं सफ़ेद कलर का है, उसको हम सफ़ेद कलर से बना लेंगे और जो फंदा है इसको हम उठा लेंगे। ये फंदा सीधा करके उठा लेंगे और सफ़ेद कलर का जो है उसको हम बीन लेंगे। इस तरह से हम पूरी सिलाई में बिनेंगे। थोड़ा सा ये टाइट हो जाता है इसलिए ये जो है पूरी सिलाई हम इसी तरह से फंदा सबको उठ, जो घर बना है काला वाला उठा लेंगे और सफ़ेद वाला को बीन देंगे। तो इस तरह से पूरी सिलाई बना लें। इस सिलाई तीसरी सिलाई में हम दो घर को, एक सफ़ेद घर और एक काला घर को बीच से डाल करके काला धागा से अब हम बनाएंगे। देखिए ऐसे बीच से सफ़ेद के और काला के बीच से डाल करके ऐसे, और इसको एक घर कर देना है। बाकी घर को काला ऊन से बीन देना है। देखिए दो घर को काला ऊन से बीन दीजिए और तीसरा घर को फिर आप इस तरह से इसके ऊपर से ऐसे डाल के काला बीन दीजिए। इस तरह से आपको चार घर काला कर देना है। अब ये सफेद यहाँ पर है तो इसको हम इस तरह से नहीं बीनेंगे, इसको हम यहाँ से काला को आगे करके तब बीनेंगे। इसको ऐसे एक घर करेंगे, दो तीन, और काला को आगे रखना है, सफेद को पीछे कर देना है। इस तरह से एक घर बीनेंगे, इस तरह से हम बनाएंगे। फिर यहाँ काला है तो काला को हम आगे करेंगे, यानी कि काला और सफेद जो है इसको इस तरफ से डालेंगे हम और ऐसे एक घर बीन लेंगे। इस तरह से पूरी सिलाई हम इसी तरह बीनेंगे। देखिए ये काला आगे है तो काला को हम इस तरह बीच से डाल करके इसको ऐसे बनाएंगे और सफेद को अंदर कर देना है। इधर से काला को डालेंगे तो देखिए इस तरह से हमारा डिजाइन बन करके निकल आएगा। तो हम पूरी सिलाई इसी तरह बनाना है हमको। अब हम फिर डिजाइन शुरू करेंगे। यहाँ से चार घर को उठा लेंगे, चार घर को उठा लेंगे और जहाँ सफेद से ही हुआ है, शुरू हुआ है, सफेद से ही हम फिर ऊन डाल करके और सफेद ऊन से फिर से बनाना शुरू करेंगे। उसी प्रकार से बनाएंगे जैसे पहले बनाए थे। इसको हम पलटा लेंगे, फिर हम वही ऊन डालेंगे और सॉरी सॉरी यहीं पर ऊन डाल करके फिर से हम निकालेंगे और इसको हम यहाँ पर पलटा देंगे। सॉरी, हम यहाँ पर दो घर ही उठाएंगे, चार घर नहीं उठाएंगे। पहले पहले दो घर उठाएंगे, इसको हम फिर चढ़ा देते हैं। दो घर उठाने के बाद हम यहाँ पर जहाँ सफेद शुरू किए हैं वहाँ से सफेद ऊन डाल करके फिर से स्टार्ट करेंगे। इसको डालेंगे, इसको निकाल लेंगे। अब हम यहाँ पर चार घर उठा लेंगे।
चार घर उठा लेंगे। फिर जहाँ पर हम सफ़ेद डाले हैं वहीं पर सावधानी से फिर से डालेंगे और सफ़ेद ऊन लगा करके इसको फिर हम निकाल लेंगे। घर नहीं गिरना चाहिए, थोड़ा सावधानी से करना होगा। और इसको हम ऐसे पलट देंगे। इसको दो तीन बार पलटिएगा तो ये जो है पूरा अच्छा से इसमें टाइट बनेगा और बहुत ही खूबसूरत लगेगा देखने में। फिर आप जो ये दो घर है इस पर आप फिर यहाँ सफ़ेद वाला जहाँ से शुरू हुआ है वहाँ से डालिए और इस तरह से इसको बना लीजिए। इसको फिर ऐसे पलटा दीजिए और चार घर को उठा लीजिए। इसी क्रम में जैसे हम पहले बनाए थे उसी तरह अभी भी बनाना है। थोड़ा सा यही सावधानी रखना है कि घर गिरे नहीं, क्योंकि ये उठाने में थोड़ा सा दिक्कत होता है। तो ये सावधानी रख करके आपको घर निकालना है। इसमें घर गिरने का थोड़ा सा डर रहता है, तो इसको आप पलटा लें और इस तरह से ये इस तरह से डिजाइन बनेगा। तो हम पूरा सिलाई बना करके दिखाते हैं। ये डिजाइन बहुत ही खूबसूरत निकलेगा। हम बना के दिखाते हैं। ये इस तरह का डिजाइन बनता है। तो इसके ऊपर से फिर यही डिजाइन बनाना शुरू कीजिए। ये बहुत ही सुंदर लगता है। तो दोस्तों, अगर हमारा वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और जितना अधिक से अधिक हो सके शेयर करें। पूरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thank you.